हे दोस्तों नमस्कार। दोस्तों अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों वीडियो को शेयर कर दो। UP NHM CHO Bharti 2022। दोस्तों यूपी एनएचएम की तरफ से सीसीएचएन CHO ऑफिसर के 5505 पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसका दोस्तों आप लोगों को बता दें आंसर की आ चुका है और अब आप लोगों का दोस्तों रिजल्ट आने वाला है। तो दोस्तों रिजल्ट आने से पहले मैं आपको इस वीडियो में कितने बच्चों को वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा इसकी जानकारी देने वाले हैं, और कितने बच्चों को दोस्तों कितने कैंडिडेट को जो है फाइनल शॉर्टलिस्ट किया जाएगा इसकी भी जानकारी देने वाले हैं। और दोस्तों बता दें कितने यहाँ पे जो है लिस्ट आने वाली है वेटिंग लिस्ट की, इसकी जानकारी देंगे। और साथ ही मैं आपको बता दूं इस वीडियो में वेटिंग लिस्ट की जो कट ऑफ होगी बहुत ही कम होगी। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही कम जो है यहाँ पे वेटिंग लिस्ट की जो कट ऑफ होने वाली है। इसके साथ ही हंड्रेड परसेंट यहाँ पे दोस्तों वेटिंग लिस्ट जो है क्लियर होती है। तो नंबर वन इस वीडियो में बात करेंगे कितनी यहाँ पे वेटिंग लिस्ट आने वाली है, एक या दो या तीन, कितने लिस्ट यहाँ पे आएंगे और क्या वेटिंग लिस्ट क्लियर होगी या नहीं होगी। नंबर थर्ड यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो आप लोगों का शॉर्ट लिस्ट है, जो कितने बच्चों को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, यानी कि 5505 वैकेंसी है। तो सबसे पहले फाइनल जो लिस्ट आएगा, नंबर वन जो लिस्ट आएगा रिजल्ट का, उसमें कितने बच्चों को सबसे पहले शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा इसकी भी जानकारी देने वाले हैं। तो दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है, इस वीडियो में जानकारी देंगे कि कितने बच्चों को यहाँ पे वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा। चलिए दोस्तों यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अभी आपने दोस्तों इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, जल्दी से वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाली है। एक एक करके दोस्तों आपको सारी जानकारी देंगे, कितने बच्चों को वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा, कितने बच्चों को, कितने कैंडिडेट को जो है वेटिंग लिस्ट आने वाली है, कितनी लिस्ट आएगी और कितने बच्चों को फाइनल शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और वेटिंग लिस्ट की कट ऑफ कम होगी या नहीं होगी और वेटिंग लिस्ट क्लियर होगी या नहीं होगी। इन सभी के सवालों का जवाब जो आप लोग बहुत सारे यहाँ पे सवाल कर रहे थे, एक एक करके आपको इस वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अभी आप लोग देख सकते हो UP NHM CHO का दोस्तों ऑफिशियल फुल नोटिफिकेशन मैंने ओपन किया है और इस नोटिफिकेशन में आपकी सारी इन्फॉर्मेशन मेंशन की गई है। तो यह दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, डेट यहाँ पे मेंशन किया गया है, आप लोग देख सकते हो 19 जुलाई 2022, नोटिफिकेशन नंबर है 2571। अब यहाँ पे दोस्तों नीचे आओगे तो सबसे पहले हम बात करेंगे वैकेंसी के बारे में। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों वैकेंसी है 5505 वैकेंसी है टोटल। यहाँ पे दोस्तों जो वैकेंसियाँ हैं ये टोटल यहाँ पे आप लोग देखोगे तो कितने हैं, तो 5505 वैकेंसियाँ हैं, जिसमें दोस्तों CHO यानी कि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर के 2202 वैकेंसी यूआर कैटेगरी में है, ईडब्ल्यूएस में 550 वैकेंसियाँ हैं, ओबीसी में चौदह सौ छियासी वैकेंसी, एससी में ग्यारह सौ सत्तावन वैकेंसी, एसटी के लिए 110 वैकेंसियाँ, टोटल 5505 वैकेंसियाँ रखी गई हैं। अब अब यहाँ पे दोस्तों आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे ही आपकी इन्फॉर्मेशन मेंशन की गई है कितने बच्चों को वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा। तो जैसे आप लोग दोस्तों नीचे आओगे तो यहाँ पे जो है आप लोगों को बता दें यहाँ पे देखिए 4.3 मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, यहाँ पे नीचे आओगे तो आप लोग देखोगे जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, दिशा निर्देश दिए गए हैं पाँचवें नंबर, इसके ऊपर आप लोग यहाँ पे देखोगे दोस्तों तो वन रेशियो थ्री के बेसिस पर आप लोगों के यहाँ पे जो वेटिंग लिस्ट है तैयार की जाएगी। क्लियर है? पहले देखिए टोटल वैकेंसी कितनी है दोस्तों, टोटल वैकेंसी 5505 वैकेंसी है। क्लियर है ना? अब इसके देखिए तो वन रेशियो थ्री के बेसिस पर जो है यहाँ पे वेटिंग लिस्ट तैयार किया जाएगा, यानी कि एक वैकेंसी के सापेक्ष तीन बच्चों को, तीन कैंडिडेट्स को दोस्तों वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा। तो अगर हम टोटल काउंट करेंगे तो यहाँ पे जो है सोलह हज़ार पाँच सौ पंद्रह बच्चों को वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा। क्लियर है? इस नोटिफिकेशन के अनुसार मैं आपको जानकारी दे रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे बोला गया है कि वेट लिस्ट, देखिए वेट लिस्ट जो तैयार किया जाएगा यह वन रेशियो थ्री के बेसिस पर दोस्तों तैयार किया जाएगा। एक वैकेंसी के सापेक्ष थ्री कैंडिडेट्स को यहाँ पे वेटिंग लिस्ट में दोस्तों रखा जाएगा। अब देखिए पिछली बार अट्ठाईस सौ प्लस वैकेंसी, अट्ठाईस सौ प्लस वैकेंसी थी, अट्ठाईस सौ प्लस वैकेंसी थी और बहुत सारे बच्चे बोले थे कि वन रेशियो वन के बेसिस पर वेटिंग लिस्ट यहाँ पे तैयार किया गया था। इसी के साथ ही वन रेशियो टू के बेसिस पर वेटिंग लिस्ट तैयार किया गया था। एनएम की वैकेंसी निकाली गई थी, एनएम की वैकेंसी निकाली गई थी दो हज़ार नौ सौ इकहत्तर वैकेंसी। इसमें भी दोस्तों वन रेशियो टू के बेसिस पर वेटिंग लिस्ट तैयार किया गया था और वेटिंग लिस्ट तैयार किया गया था वन रेशियो टू के बेसिस पर। और कहीं कहीं किसी डिस्ट्रिक्ट में जो यहाँ पे जैसे कि और भी बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट थे, किसी किसी डिस्ट्रिक्ट में जो रिजल्ट निकाला गया था वन रेशियो थ्री के बेसिस पर निकाला गया था। जहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा थी वहाँ पे वन रेशियो थ्री के बेसिस पर दोस्तों वेटिंग लिस्ट यहाँ पे निकाला गया था। अब की बार वैकेंसी ज़्यादा है, जी हाँ पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच यहाँ पे वैकेंसियाँ हैं। तो मैं गारंटी से कह रहा हूँ कि वन रेशियो टू के बेसिस पर हंड्रेड परसेंट दोस्तों यहाँ पे वेटिंग लिस्ट बनाई जाएगी। अगर वन रेशियो थ्री के बेसिस पर नहीं बनाई जाएगी वेटिंग लिस्ट तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों वन रेशियो टू के बेसिस पर आप लोगों की जो वेटिंग लिस्ट है बनाई जाएगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जी हाँ दोस्तों, वन रेशियो टू के बेसिस पर अगर वेटिंग लिस्ट बनाई जाएगी तो कट ऑफ दोस्तों बहुत ही कम होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बता दें थर्टी सेवन से लेकर फोर्टी फाइव के बीच में, फिफ्टी फाइव के बीच में आप लोगों का यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सभी लोगों का क्लियर हो जाएगा। तो आप लोग थोड़ा सा वेट करिए, वेटिंग लिस्ट की कट ऑफ कितनी जाएगी मैं कैटेगरी वाइज यहाँ पे लेकर आने वाला हूँ। थोड़ा सा यहाँ पे एनालिसिस कर रहा हूँ, अच्छे से पोल पोल करूँगा, एनालिसिस करने के बाद ही दोस्तों मैं वीडियो बनाऊंगा। तो अभी आप लोग थोड़ा वेट करिए। बाकी कट ऑफ की वीडियो मैंने बना रखी है, चैनल पर है, जाके देख लो। तो मैंने बता दिया है इस नोटिफिकेशन में वैसे बोला गया कि वन रेशियो थ्री के बेसिस पर वेटिंग लिस्ट यहाँ पे तैयार किया जाएगा, लेकिन यहाँ पे दोस्तों मैं बता दूँ वन रेशियो टू के बेसिस पर ही अब की बार यहाँ पे वेटिंग लिस्ट आप लोगों की बनाई जाएगी। और कितनी लिस्ट आएगी तो यहाँ पे दोस्तों लगभग आप लोगों की जो है तीन लिस्ट आने वाली है। मैक्सिमम आपकी दोस्तों थ्री लिस्ट आएगी और कम से कम आपकी दो लिस्ट हंड्रेड परसेंट आएगी। और दोस्तों वेटिंग लिस्ट जो है हंड्रेड परसेंट क्लियर होगी। बाकी जब आप लोगों का रिजल्ट आएगा तो सबसे पहले आप लोगों का दोस्तों देखिए रिजल्ट आने वाला है, क्लियर है ना। तो देखिए सबसे पहले आप लोगों का दोस्तों रिजल्ट आएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों का है ना। सबसे पहले आप लोगों का दोस्तों रिजल्ट आएगा। अब देखिए रिजल्ट में क्या होगा कि रिजल्ट में जो है पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच बच्चों को जो है शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। एक लिस्ट आएगी, पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच बच्चों की लिस्ट आएगी जिनका सिलेक्शन हो चुका होगा। और इसके बाद दोस्तों आप लोगों का यहाँ पे ऑफर लेटर आएगा। अभी देखिए पहले क्या होता था कि जब यहाँ पे रिजल्ट आने के बाद दोस्तों डायरेक्ट जो है डीवी होता था, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता था, लेकिन अभी होगा दोस्तों आप लोगों का रिजल्ट आने के बाद डायरेक्ट ऑफर लेटर आ जाएगा। ऑफर लेटर आने के बाद जो आप लोगों का यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट अलॉट किया जाएगा, वहाँ का जो सीएमओ होगा वहाँ से आप लोग जाके वहाँ पे सबसे पहले जब ज्वाइनिंग करोगे तो ज्वाइनिंग से पहले आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और फिर आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। तो रिजल्ट के बाद दोस्तों ऑफर लेटर आएगा। ऑफर लेटर के बाद जो दोस्तों जब आप लोग ज्वाइन कर जाओगे तो ज्वाइन करते समय ही आप लोगों का यहाँ पे ज्वाइनिंग होने वाला है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्लियर है। बाकी मैंने आपको बता दिया जब आप लोगों का रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आने से जो लिस्ट आएगी रिजल्ट के समय उसमें पाँच हज़ार पाँच सौ पाँच बच्चों को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। इसके बाद ही दोस्तों आप लोगों का यहाँ पे जो है स्कोर कार्ड आएगा और फिर दोस्तों वेटिंग लिस्ट आएगा। तो रिजल्ट आने के बाद दोस्तों लगभग यहाँ पे एक हफ्ते के बाद जो है या पाँच दिन के बाद जो है आप लोगों का स्कोर कार्ड आएगा। स्कोर कार्ड में आप लोग जो है चेक कर सकते हो कि आपको शॉर्टलिस्ट किया गया है या आपको वेटिंग लिस्ट में रखा गया है। अगर वेटिंग लिस्ट में रखा जाएगा तो आप लोग वेट करोगे दो से तीन महीने के अंदर आपका दोस्तों एक या दो लिस्ट आएगा वेटिंग लिस्ट का, और हंड्रेड परसेंट दोस्तों आपका वेटिंग लिस्ट जो है क्लियर होता है। क्लियर है। तो मैंने आपको दोस्तों एक एक करके ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन दे दी है, बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी है। कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। Thank you दोस्तों। बाई मिस्टेक कोई गलती हो जाती है मेरे द्वारा वीडियो बनाते वक्त उसे माफ़ करना, क्योंकि दोस्तों वीडियो बनाते वक्त कुछ यहाँ पे गलतियाँ हो जाती है जिसे आप लोग माफ़ करिए, इग्नोर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी नई अपडेट के साथ। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन, कोई भी डाउट है, जल्दी से नीचे कमेंट कर दो, मैं आपको वीडियो के माध्यम से सारी इन्फॉर्मेशन दे दूँगा। धन्यवाद।